अब हम योग निद्रा का अभ्यास करेंगे एक शांत स्थान पर लेट जाएं अगर जमीन पर नहीं लेट पा रहें तो बिस्तर पर लेट जाएं शरीर को धीला छोड़ें पैरों में एक फीट की दूरी हो हाथों को भी शरीर से एक फीट की दूरी पर रखें हाथों के तलवे आकाश की तरफ हों सिर को थोड़ा बाई तरफ गुमाएं आँखें बंद करें श्वास भरें धीरे से छोड़ें एक लंबा गहरा श्वास भरें और धीरे से बहार छोड़ें श्वास भरें श्वास को बाहर करें संकल्प करें आने वाली श्वास मुझे उर्जा दे रही है बाहर निकलने वाली श्वास शरीर से तनाव थकान दूर कर रही है श्वास भरें धीरे से छोड़ें श्वास भरें धीरे से छोड़ें संकल्प करें अंदर आने वाली श्वास मुझे आनन्द दे रही है बाहर निकलने वाली श्वास शरीर से सभी चिंताओं को दूर कर रही है श्वास अंदर भरें धीरे से बाहर छोड़ें मन में ये संकल्प करते हुए अपने शरीर को शित्थिल और तनाव रहित अवस्ता में अनुभव करना है शरीर को पूर्ण विश्राम देना ही हमारा उद्देश्य है अपने पूरे शरीर के प्रती सरजग हो जाएं लंबा गहरा सांस लें और बाहर छोड़ें सबसे पहले बंद आँखों से ही मन की शक्ती द्वारा दाएं पैर के अंगुठे पर ध्यान दे दाएं पैर का नाखुन दाएं पैर की छोटी उंगलियां दाएं पाउं दाएं टक्खना पूरे दाएं पैर के प्रती सरजग हो जाएं यदि वहाँ कोई दर्ध है कोई तनाव है तो उसे महसूस करें पैर को डीला छोड़ें और तनाव रहित महसूस करें पैर में कोई तनाव नहीं है अब दाएं पाउं की पिंडलियां यानी काफ मसल्स के प्रती सरजग हो जाएं और विचार करें कि मेरी पिंडलियां पून तह स्वस्थ तनाव रहित वे पून विश्राम के वस्था में हैं इसी तरह दाएं घुटने के प्रती सरजग हो दाएं जांग पूरी दाएं टांग के प्रती सरजग हो जाएं उसे स्वस्थ तनाव रहित वे पून विश्राम के वस्था में अनुभव करें पूरी तरह से शिथल करें इसी तरह अब बाएं पैर के अंगुठे के प्रती भी सरजग हो जाएं बाएं पैर के अंगुठे का नाखुन बाएं पाओं के उंगलियां उनके नाखुन पूरा बाया पैर बाया टकना यदि वहाँ कोई दर्ध है तनाव है उसे महसूस करें उसे धीला और तनाव रहित महसूस करें बाएं पैर में कोई तनाव नहीं है अब बाएं पाओं के पिंडलियां यानी काफ रीजन के प्रती सरजग हो जाएं और विचार करें कि मेरी पिंडलियां पूर्ण स्वस्त तनाव रहित वे पूर्ण विश्राम की अवस्ता में हैं इसे थरा बाएं घुटने के प्रती सरजग हो बाएं जांग पूरी बाएं टांग के प्रती सरजग हो जाएं अपनी पूरी बाएं टांग को स्वस्त तनाव रहित वे पूर्ण विश्राम की अवस्ता में अनुभव करें दोनों टांगों को धीला छोड़ दें अपने दोनों टांगों के प्रती सरजग हो जाएं इन्हें विश्राम दें अब अपने पेट के निचले हिस्से के प्रती सरजग हो जाएं वहां होने वाली कोई भी मूवमेंट, दर्द, तनाव के प्रती सरजग हो जाएं और इस पार्ट को स्वस्त तनाव रहित अवस्ता में अनुभव करें अपनी नाभी के प्रती सरजग हो जाएं अपने पेट के प्रती सरजग हो जाएं और संकल्प करें कि आपके पेट के सभी अंग आपका स्टामक, लीवर, किड्नी, पैंक्रियास, इंटेस्टाइन, आदी जो भी अंग हैं वे सब स्वस्त हैं और सुचारू रूप से कारे कर रही हैं आपकी जठर अगनी सम है, आपकी धातू अगनी सुचारू रूप से कारे कर रही है अब शान्त मन्त से रिदेक और फेफनों पर अपना ध्यान के इंद्रित करें वहां होने वाली श्वास, प्रश्वास की प्रक्रिया के लिए सरजग हो जाएं कोई भी स्पंदन, कोई भी मुमेंट आपको महसूस होता है, तो उसे महसूस करें हो सके, तो दिल की धड़कन को सुनने का प्रयत्न करें हृदे के दिव्यानात को श्रवन करते हुए संकल्प करें कि मेरा हृदे आनन्द से परिपून है और सुचारू रूप से स्वस्थ होकर कारे कर रहा है इसी तरह अपना ध्यान अपनी पीट पर लेके जाएं, पीट को डीला छोड़ें, पीट को वश्राम दें वहाँ यदि कोई रोग है, कोई दर्द है, उससे खुद को राहत महसूस करें अब अपना ध्यान दाएं कंधे पर ले जाएं दाएं बाजो, दाएं कोहनी, दाएं हाथ, पूरी दाएं बाजो दाएं हाथ का अंगूठा, दाएं हाथ की उंगलियां, दाएं हाथ की उंगलियों के नाखुन, हाथ का पिछला हिस्सा, बाजो का पिछला हिस्सा पूरी बाजू पर ध्यान लेके जाएं इसे धीला चोड़ें तनाव रहित महसूस करें स्वस्त महसूस करें बाजू में कोई भी पीड़ा कोई भी रोग नहीं है इसी प्रकार बाया कंधा बाई बाजू बाई कोहनी बाया हाथ बाई हाथ का अंगूठा बाई हाथ की उंगलिया बाई हाथ की नाखुन बाई हाथ का पिछला हिस्सा पूरी बाई बाजू पर ध्यान ले के जाएं अगर कोई तनाव है दर्ध है तो उसे महसूस करें और उसे तनाव रहित नितांथ शिथल अवस्ता में अनुभव करें पून विश्राम के अवस्ता में अनुभव करें अब अपने गर्दन को देखें गर्दन को धीला चोड़ें गर्दन को तनाव रहित रोग रहित महसूस करें इसी तरह अब अपना ध्यान अपने चेहरे पर लेके जाएं आपकी थोड़ी निचला होंट, उपर का होंट, दाया गाल, बाया गाल, नासा का अग्रभाव, दाई आँख, बाई आँख यदि चश्मा पहनते हैं तो दोनों आखों की तरफ ध्यान लेके जाएं और संकल्प करें कि मेरी दोनों आखे स्वस्थ है और इन आखों से मैं इश्वर की बनाई हुई स्विष्टी का दर्शन कर पा रहा हूं या कर पा रही हूं अपनी दोनों आईब्रोज पर ध्यान लिखे जाएं बाई आईब्रोज दाई आईब्रोज और आईब्रोज के बीच में आग्या चक्र इस पर कुछ देर अपना ध्यान टिकाएं और संकल्प करें कि मैं नित्य शुद्ध निर्मल पावन शांति मैं आनंद मैं जोतिर मैं अम्रित पुत्र आत्मा हूं मैं नित्य शुद्ध निर्मल पावन शांति मैं आनंद मैं जोतिर मैं अम्रित पुत्र आत्मा हूं मैं नित्य, शुद्ध, निर्मल, पावन, शान्ति मैं, आनंद मैं, जोतिर मैं, अम्रित पुत्र, आत्मा हूँ मैं सदा ही पून्वे शाश्वत हूँ मुझ में किसी चीज़ का अभाव नहीं है मैं सदा ही पून्वे शाश्वत हूँ मुझ में किसी चीज का अभाव नहीं है मैं सदा ही भाव वैश्रद्धा से परिपूर्ण हूँ अब अपना ध्यान अपने मस्तक पर ले जाए और विचार करें कि आपकी आत्मा को चारों और से भगवान का दिव्य आनन्द प्राप्थ हो रहा है अब सिर्के उपर के हिस्से पर अपना ध्यान लेके जाएं पूरे शरीर के प्रती सजग हो जाएं भगवान की स्रिष्टी का जो दिव्य सुख है उसका अनुभव कीजिए अपने पूरे शरीर में स्थित ईश्वर की उज्जा को अनुभव करें ईश्वर से प्रात्ना करें कि आप मुझे अपनी शरन में ले लो हे प्रभू अपना दिव्य आनंद मुझे प्रदान करें हे प्रभू सदा आपकी दिव्यता, शान्ती वे जोती मुझे प्राप्थ होती रहे मैं सदा ही तेरी अनंत महिमा का चिंतन करता हुआ तुझ में ही रमन करूं तेरे आनंद में ही निमगने रहूं हे प्रभु मुझे जगत के विकारी भावों से सदा के लिए हटा कर अपनी आनंद मैं गोद में ले लो इश्वर का दिव्य आनंद अनुभव करें अपने शरीर में एक दिव्यता का अनुभव करें एक दिव्य उर्जा का अनुभव करें श्वास प्रश्वास चल रहा है अपने श्वास के प्रती सजग हो जाए श्वास अंदर लेते ही एक जीवनिय प्राण की महान शक्ति आपके अंदर प्रवेश कर रही है आप अपने आपको स्वस्त प्रसन और आनंदित अनुभव कीजिए जिस तरह से शरीर को संकल्प के द्वारा शिथिल किया था उसी तरह से दिव्य संकल्प के साथ पूरे शरीर में नई शक्ति, आरोग्यता वे दिव्य चेतना का अनंद अनुभव करें अपने पूरे शरीर के प्रती सजग हो जाएं अपने सिर, चेहरे, गर्दन, कंधा, बाजू, रिदे, नाभी, कमर, टांगे, पाउं के प्रती सजग हो जाएं अपने पूरे शरीर के प्रती सजग हो जाएं शरीर को शिथल करें पैर के अनगुटे से लेकर सिर तक प्रते अग को देखें और जिस-जिस अग को देखते जाएं, उस-उस अंग का पूर्ण स्वस्थ्य अनुभव करें यदि पैर, खुटने, अत्वा कमर में दर्ध हैं तो विचार करें कि मेरा दर्ध बिलकुल दूर हो गया है ये रोग मेरे शरीर से बाहर निकल रहा है इसी प्रकार पेट, रिदे, चाती में कोई रोग है तो उसके ठीक होने का विचार करें ये दि रिदे की आर्टरीज में कोई ब्लॉकेज है या कोलेस्टरॉल बढ़ा हुआ है तो अपने रोगों के ठीक होने का विचार करें डाइबिटीज है तो उसके ठीक होने का विचार करें शरीर में कोई गांट या कोई रिसॉली है उसके ठीक होने का विचार करें महसूस करें कि मेरे शरीर के सारे रोग दूर हो गए हैं मेरे शरीर से सारे विजात्य बदार्थ यानि टॉक्सिंस पहा निकल रहे हैं अपने आपको शारीरिक एवं मानसिक दोनों रूपों से पूर्ण तह स्वस्त अनुभव करें अपनी श्वासों के प्रती सजग हो जाएं अपने शरीर के प्रती सजग हो जाएं अपने आसपास की धनियों के प्रती सजग हो जाएं जिस कम्रे में बैटे हैं उस कम्रे के प्रती सजग हो जाएं कहरी लंबी सास लें, सास बाहर छोड़ें, श्वास अंदर भरें, श्वास बाहर छोड़ें जब शरीर में पूर्ण चेतना और सजप्ता मैसूस करें, तो बाई करवट मुड़ जाएं, कुछ देर बाई करवट में विश्राम करें अपने शरीर के अंगों को हिलाएं, दीरे दीरे आँखे बंद करते हुए हाथ का सहारा लेते हुए उठकर बैठ जाएं, दोनों हाथों को आपस में रगड़ कर चेहरे पर लगाएं, दीरे दीरे अपनी आँखे खोलें, और हाथों के चिद्रों से ही देखें, अब अपने हाथ चेहरे से हटा कर गुटने पर रखें, चेहरे पर मुस्कान, प्रसंता का भाव, इस शान्ती को महसूस करें, एक नई चेतना और नई उचा को महसूस करें, ये थी योग नित्रा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करें, और वाइबरेंट हेल्दी लाइफ चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद,